नमस्कार आप देख रहे हैं भोजपुर दर्शन और मैं हैं आपके साथ राजिश की वारी भोजपुर में करोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है और करोना मरीजों को हर बेहतर सुप्धार देने के उदेश से जिला प्रशासन ने भी ठांग ली है ताकि भोजपुर के हर करोना मरीजों को बेहतर इलाज हो सके और इसी उदेश से जिला प्रशासन कुस्वाह ने सदर असमताल का भ्रमनकर अपने अजिकारियों को पडानिकारियों को कई डिसार में देश दिये शाथ में जिला अधिकारी ने शिर्षर्टर को आदिस किया कि OPD में धी करोना मरीजों को इलाज के रिवस्था किया जाए करोना वाइरस को लेकर मरीजों की बर्ती संख्या को देखते हुए जिला अधिकारी रोसन कुष्वाहा ने सदर अस्पतार का भर्मन कर सिविल सर्जन समेत कई वरे पदाधिकारी को दिसा ने देश देखते हुए कहा कि मरीजों को हर प्रकार की सुईधार दिया जाए साथी मरीजों के लिए बेतर रिवस्था किया जाए सब्सक्राइब क्या से जाए किरते हम देखते हैं जाए कि हम दो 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 रोसी ब्लाम दो में दो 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 कि द्वारा सुधाश्पितलगा चगनेच्छन क्या गया है किस लिए क्या इंस्पेक्शन के लिए आयत है कि क्या इंपिजान है क्या त्यारी है अगे क्या त्यारी है कैसे मेनेज कर रहे हैं सर ओपीडी के लिए सब्सक्राइब कर रहे हैं कि अधिकारी मोहदे के दोरा सुधास्पितल में इरक्शन किया गया है किस लिए था और उन्होंने बहुत सारे निर्देश दिये जैसे उम्हें यह भी दिखाए गया कि हम लोग जो कोरोना वार्ड कला रहे हैं ना उसे व्यसंतु दिखे और एक हफ्ते के अंदर हम लोग इस कोरोना वार्ड को शिफ्ट करने जा रहे हैं ओपीडी कंप्लेक्स में यह वहाँ पर रंगाई पुदाई के कार्क्राइब कार्य हो रहा है और एक हफ्ता में लगेगा और फिलाद सारो पीडी कहां चल रहा है तो पीडी के विभीन विभागों में डिसेंट्रलाइज कर दिया गया है ना पीपी ओटी में जो मेट्सीन सर्जरी और्थो इस्कीन और टेंटल ये 5 विभाग चल रहे है चिल्देन ओ पेडी असन्षी ऊमें चल रहा है और लेवर में लेवर वाड में मैटरेटी का जो है जिस्टेंसिंग का भी हो जा रहा है और झाल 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 झाल